Good morning, good afternoon, good morning. चलिए, है ना, average class three, average class three type six पर थे हम, याद होगा आप लोगों को, है ना। टाइप सिक्स में शायद क्वेश्चन नंबर चौदह हमने कर लिया था, अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमें करना था। चलिए आ जाइए, टाइप सिक्स क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, है ना, सवाल नंबर पंद्रह। चलो देखो टाइप सिक्स के सवाल नंबर पंद्रह को देखते हैं हम, क्या है कहानी, सुनिए। टाइप सिक्स सवाल नंबर पंद्रह, ठीक है, क्या बोला है, पांच क्रमागत संख्याओं का औसत जो m से प्रारंभ होती है। पांच संख्याएं लगातार जो m से प्रारंभ होती है, तो m से प्रारंभ होने वाली पांच संख्याएं लगातार, यदि पहली संख्या m है और यदि लगातार है, लगातार का मतलब वन टू थ्री फोर एक के बाद एक कंटिन्यू, जैसे इवन नंबर नहीं, इवन नंबर तो एक छोड़ के एक होता, ऑड नंबर विषम संख्या एक छोड़ के, लगातार यानी कि लगातार संख्या, गिनतियां लगातार। तो m से शुरू होने वाली पांच लगातार संख्या, तो पहली m है तो दूसरी m plus one, एक एक बढ़ेगी ना, लगातार संख्याएं एक एक कदम आगे होती है। फिर m plus two, m plus three और m plus four, ऐसा पांच लगातार। अच्छा ये एपी सीरीज है क्या? यदि ये एपी सीरीज है तो इसका औसत बीच वाला मध्य बिंदु होगा कि नहीं होगा, बताइए, एवरेज है कि नहीं है इसका। अब उसने क्या बोला है, उसने ये बोला है कि पांच लगातार, सॉरी पांच क्रमागत संख्याओं का औसत जो m से प्रारंभ होती है n है, तो इसका जो औसत है ना ये m plus two, ये किसके बराबर दिया है उसने, n। इसका जो औसत है ना m plus two, ये m plus two उसने किसके बराबर दिया है, n। इसका जो औसत है ना m plus two, ये औसत m plus two उसने किसके बराबर दिया है, n के बराबर। समझ आई बात, किसके बराबर दिया है, n के बराबर, ठीक है। तो m से प्रारंभ होने वाली पांच क्रमागत संख्याओं का जो औसत है ना, वो औसत m plus two जो है वो किसके बराबर दिया, n के बराबर। अब आगे देखो क्या बोला उसने, छह क्रमागत संख्याओं का औसत ज्ञात करें जो m plus two से प्रारंभ होती है। यहां से प्रारंभ होने वाली छह क्रमागत संख्याओं का औसत निकालना है, यहां से प्रारंभ होने वाली छह क्रमागत। तब आप देखो जरा, यहां से प्रारंभ होने वाली छह क्रमागत, तो ये दोनों एक ही जैसे हैं, तो यहां की बजाय यहां से प्रारंभ कर लोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। समझ आ रही है बात, ठीक है। m plus two से प्रारंभ होने वाली छह लगातार संख्या, तो छह लगातार, लेकिन स्टार्ट कहां से होनी, m plus two से। तो m plus two से छह लगातार लोगे तो m plus two और n तो बराबर है एक ही जैसे, तो यहां की बजाय यहां से भी ले सकते हैं। तो मैं m plus two से नहीं लूंगा, मैं n से लूंगा। n को लेते हुए छह लगातार, तो पहला n, दूसरा n plus one, तीसरा n plus two, चौथा n plus three, पांचवा n plus four और छठा n plus five. हो गई क्या छह लगातार संख्याएं, बोलो जरा।
बोलो हो गई कि नहीं हो गई छह लगातार संख्याएं। अब आप देखो जरा, क्या ये भी एपी सीरीज है, समांतर श्रेणी? हाँ, लगातार मतलब समांतर तो है ही, वो भी समांतर है, ये भी समांतर है। M प्लस टू से प्रारंभ होने वाली छह लगातार संख्याओं का औसत निकालना है, तो m प्लस टू और एन की एक ही जैसे हैं, तो m प्लस टू के बजाय मैंने एन से प्रारंभ कर ली। एन से प्रारंभ होने वाली छह लगातार संख्याओं का औसत, तो बताइए एपी सीरीज का एवरेज हमेशा मध्य में होता कि नहीं होता? तो इसका मिड पॉइंट इन दोनों के ठीक बीच में आएगा कि नहीं आएगा बताओ? इन दोनों के ठीक बीच में बताओ n प्लस ढाई आएगा कि नहीं आएगा? अरे n प्लस टू और n प्लस थ्री के बीच में n प्लस ढाई आएगा कि नहीं आएगा? बोलो समझे कि नहीं समझे? समझ आ रही बात? N प्लस टू और n प्लस थ्री के बीच में n प्लस ढाई आएगा कि नहीं आएगा? देखो ना, या दो है या तीन है या चार है, जैसे चार और पांच के बीच में n प्लस साढ़े चार आएगा, तीन और चार के बीच में n प्लस एन तो फिक्स है ही, एन तो फिक्स है। यहां वन टू थ्री तो वन और टू के बीच में वन पॉइंट फाइव, टू और थ्री के बीच में ढाई, तीन और चार के बीच में साढ़े तीन। समझ आ रही बात? तो बताइए इस पूरी श्रेणी का औसत एन प्लस ढाई है कि नहीं है? तो ये आपका आंसर है। आराम से शांति से ये आपका, आप चाहो तो यहां से भी स्टार्ट कर सकते हो, प्लस टू से स्टार्ट करके भी कर दूंगा, लेकिन वो लेंदी हो जाएगा। मैंने मैंने सिस्टम को एम के फॉर्म में नहीं उठाया, मैंने सिस्टम को एन के फॉर्म में उठाया, क्योंकि ऑप्शन देखो, ऑप्शन सारे एन के रूप में है, ऑप्शन सारे एन के रूप में है, एन, इसलिए मैंने शुरुआत से सिस्टम को एन के रूप में उठाया ताकि सीधे आंसर आ जाए। यदि एम के फॉर्म में उठाओगे तो औसत एम के रूप में आएगा, फिर उस एम के रूप में जो औसत आएगा उसको आपको एन में बदलना पड़ेगा, क्योंकि ऑप्शन तो एन दिखा रहे हैं। समझ आ रही है बात? क्लियर? तो वैसे भी करके बता दूंगा, एन से करोगे तो सीधे ऑप्शन से। एन प्लस ढाई, कौन सा आंसर इसका? एन प्लस ढाई यानी कि ऑप्शन ए। ऑप्शन ए में लिखा है two n plus five by two, ऐसा लिखा है ऑप्शन ए में। अरे तो ये और ये में कोई फर्क थोड़ी ना है, देखो ये यही है ऑप्शन है, ये आंसर है इसका, एन प्लस ढाई। अच्छा ढाई क्या होता है? पांच बटा दो होता कि नहीं होता? ढाई यानी कि पांच बटा दो। अच्छा इसको हल करोगे तो दो इंटू एन टू एन, बताइए two n plus five by two आएगा कि नहीं आएगा? ये बताओ आएगा कि नहीं आएगा? Two n plus five by two बोलिए, समझे कि नहीं समझे बात को? क्लियर है इतनी बात है ना? तो बताइए two n plus five by two ये आएगा कि नहीं आएगा? क्लियर है इतनी बात आप लोगों को? ठीक है, ये सवाल नंबर पंद्रह था। आप चाहो तो यहां से यहां से लगातार छह ले लो, तो m प्लस टू के बाद अगली लगातार m प्लस थ्री आई, फिर m प्लस थ्री के बाद बताओ m प्लस फोर, फिर m प्लस फाइव, फिर m प्लस सिक्स, फिर m प्लस सेवन। आप चाहो तो इसको ले लो। जब इस श्रेणी को लोगे तो इसका औसत बताइए इन दोनों के बीच में m प्लस साढ़े चार आएगा कि नहीं आएगा? तो इसका औसत क्या आएगा आपका m प्लस साढ़े चार। अब आप ऑप्शन में देखेंगे तो ऑप्शन तो n के फॉर्म में, तो m प्लस साढ़े चार को आपको n के रूप में बदलना पड़ेगा। तो अब देखो m प्लस टू एन के बराबर होता कि नहीं होता? m प्लस टू बराबर एन होता कि नहीं होता? तो इसको क्या करो, एम प्लस टू प्लस ढाई, ऐसे कर लो। अरे साढ़े चार को दो और ढाई में तोड़ दो, साढ़े चार को दो और ढाई तोड़ दो ताकि एम प्लस टू बन जाए। अब बताओ ये एम प्लस टू एन हो गया कि नहीं हो गया? तो देखो एन प्लस ढाई बन गया कि नहीं बन गया, तो इससे भी यही चीज़ बन गई कि नहीं बन गई। तो यहाँ मेहनत ज़्यादा लग जाती है, इसलिए एन से उठा लो सीधे। समझ आ रही बात? रिपीट करके देखना, ऐसे सवाल आते हैं, करना पड़ेंगे, घबराना मत और डरना मत, है ना, बिल्कुल भी, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? ठीक है, चलिए ये था हमारा सवाल नंबर पंद्रह। चलिए सवाल नंबर सोलह पर चलते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह। चलिए आ जाते हैं सवाल नंबर सोलह पर, है ना, ठीक है। देखो जरा सोलह नंबर मिटा दो इसको, है ना, मिटा रहा हूं। आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर, है ना। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, सोलह नंबर का सवाल। पांच लगातार विषम संख्याओं का औसत के है, यदि औसत में अगली तीन विषम संख्याएं जोड़ ली जाती है। पांच लगातार विषम संख्या भैया, पांच लगातार विषम, तो कोई भी पांच लगातार विषम ले लो, एक तीन पांच सात नौ, कोई भी पांच लगातार विषम ले लो। अच्छा लगातार मतलब ये तो जानते हो आप, एपी सीरीज समांतर श्रेणी है, लगातार मतलब समांतर श्रेणी के ऊपर सवाल बनाए। पांच लगातार विषम संख्या है, कोई भी ले लो, ये ले ली। तो बताइए इन पांच लगातार विषम औसत पांच है कि नहीं, बोलो जरा, है क्या एवरेज पांच? बोलिए है कि नहीं है इनका एवरेज पांच? बोलो समझे कि नहीं समझे बात को, क्लियर? तो पांच लगातार विषम संख्याओं का औसत क्या है, पांच है ना। एक दो कुछ भी ले सकते थे आप, आप ग्यारह से चालू कर लेते, ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह उन्नीस, एक हजार एक से चालू कर लेते आप, कोई भी पांच लगातार विषम संख्या ले लो, औसत पांच है। वो क्या बोल रहा, यदि अगली तीन संख्या और मिला ले तो अगली तीन संख्या क्या है भैया, ग्यारह तेरह और पंद्रह, ये अगली तीन संख्या है ना। यदि अगली तीन संख्याएं और मिला ले तो अगली तीन संख्याएं बताइए ग्यारह तेरह और पंद्रह है कि नहीं है। अब देखो अब इस सीरीज का एवरेज क्या बनेगा, तो अब आप देखो जरा इस सीरीज का एवरेज आठ आएगा कि नहीं आएगा, बोलो जरा। अरे भैया ये भी समांतर श्रेणी पूरी आठ संख्याओं की, आठ संख्याओं का मध्य बिंदु बीच की दो संख्याओं के बीच में आठ आएगा कि नहीं आएगा, सात और नौ के बीच का आठ। तो बताइए एवरेज पांच से आठ हो गया, यानी कि औसत तीन बढ़ जाएगा क्या? यदि विश, पांच विषम संख्याओं में तीन अगली संख्याएं और मिलाओगे तो औसत तीन से बढ़ जाएगा क्या बताइए? पहले औसत पांच था, आठ हो गया, तीन से बढ़ेगा। कुछ भी उदाहरण लोगे मार्जिन तीन का ही आएगा। बताइए औसत तीन बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो कितना अधिक होगा, तीन अधिक होगा, ऑप्शन बी आंसर आएगा। क्लियर? ठीक है, चलिए और आगे चलते हैं, सवाल नंबर सत्रह पर आता हूं मैं, ठीक है। चलो देखो जरा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। चलिए सवाल नंबर सत्रह, अब देखिए यहां पर सवाल नंबर सत्रह की बात करें, प्रथम दस अभाज्य संख्या, प्रथम दस अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्याएं क्या होती है? दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस और उनतीस। प्रथम दस अभाज्य संख्या लेनी है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या प्राइम नंबर टू होता है। समझ आ रही बात? तो दस संख्याएं होंगी, इन दस संख्याओं का औसत निकालना है तो सबको जोड़ के बटा दस कर दो। देखो एपी सीरीज नहीं है, अभाज्य संख्याएं एपी सीरीज में नहीं होती, समांतर श्रेणी में नहीं होती अभाज्य संख्याएं, इसलिए यहां पर कोई एपी सीरीज का फॉर्मूला नहीं लगेगा। समान अंतर वाली श्रेणी नहीं है, यहां एक का अंतर है, यहां दो का अंतर है, यहां दो का अंतर, यहां चार का अंतर, यहां दो का अंतर, फिर दो का अंतर, चार का अंतर, समान अंतर वाली श्रेणी नहीं है, इसलिए इसमें बेसिक फॉर्मूला लगाओगे। दस संख्या है तो दस को जोड़ के बटा दस, समझ आ रही बात? इसको जोड़ोगे ना तो ये एक सौ उनतीस आ जाएगा, ऊपर वाला जोड़ लेना, मेरे को याद है ट्वेल्व पॉइंट नाइन। इसीलिए इसीलिए अभाज्य संख्याओं पर जब भी सवाल बनेगा ना तो अभाज्य संख्याओं में गिनती की संख्या ऐसी नहीं है, ऐसा नहीं होगा कि सौ संख्याएं दे दी अभाज्य, कि इन सौ अभाज्य संख्याओं को औसत निकालो, ऐसा नहीं आएगा। गिनती की पांच या दस संख्याएं आएंगी। कैसे आएगा कि भैया सत्तर से अस्सी के बीच में जो अभाज्य संख्या उनका औसत निकालो, तो सत्तर के अस्सी के बीच में अभाज्य संख्या क्यों नहीं, एक तो इकहत्तर है, एक तिहत्तर है और सेवेंटी नाइन, बस ये तीन ही है, बटा तीन, ये ऐसे करके। तो जब भी अभाज्य संख्याओं पे सवाल आएगा बहुत छोटा सा मार्जिन आएगा, सत्तर और अस्सी के बीच की अभाज्य संख्याओं का प्राइम नंबर्स का एवरेज निकालो तो तीन नंबर है, तीनों को जोड़ के बटा तीन, अपॉन में तीन, क्लियर है ना। चलिए अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं हम। <clears throat> देखिए ये सब जोड़ना है, इनको जोड़ के बटा दस, one twenty nine by ten, twelve point nine इसका आंसर आ जाएगा, है ना। चलो अभी आगे देखो, अब थोड़ी सी दो तीन चीजें छोटी छोटी मैं आप लोगों को बता देता हूं, है ना। अब ध्यान देना, वो छोटी छोटी चीजें क्या बता रहा हूं मैं आप लोगों को, है ना। अब यहां देखिए जरा आप लोग, ठीक है, कहानी ऐसी है कि one plus two plus three plus four plus up to N, इसके सम का फॉर्मूला होता है N N plus one by two. वैसे ही स्क्वायर नेचुरल नंबर, स्क्वायर वाले नेचुरल नंबर, लगातार गिनतियां, इसका जोड़ने का फॉर्मूला होता है one by six N N plus one, two N plus one, ये होता है, ठीक है। और क्यूबिक सीरीज यदि लें, वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब प्लस डैश प्लस एन का क्यूब, इसका फॉर्मूला होता है N N plus one by two का होल स्क्वायर। मतलब कुछ नहीं करना, इसका स्क्वायर कर लो तो क्यूबिक सीरीज का फॉर्मूला बन जाएगा। जो इसका है ना, इसका वर्ग कर लो पूरे का, तो क्यूबिक सीरीज का फॉर्मूला। ये तीन चीजों का हम यूज करने वाले हैं आगे अभी, है ना, तो ध्यान दीजिए आप लोग, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा साइड में लिख देता हूं, आप आराम से पॉज करके इसको कॉपी कर लें, है ना। साइड में लिख देता हूं इन चीजों क्योंकि इनका यूज होने वाला है अब, है ना। चलो देखो जरा, चलो सबसे पहले आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 18 पर, सवाल नंबर 18 है ना, आ जाते हैं सवाल नंबर 18 पर, क्वेश्चन नंबर 18, क्लियर, ठीक है। सवाल नंबर 18 में 1 से 41 तक, 1 से 41 तक के वर्ग, कहां तक के, 41 तक के वर्गों का योग बटा 41, ऐसे निकलेगा इसका औसत। बोलो निकलेगा कि नहीं निकलेगा? बोलो समझे कि नहीं समझे बात को, क्लियर इतनी बात है ना भैया। 1 से 41 तक के वर्गों का औसत, तो सबको जोड़ के बटा 41, जितने लोग हैं उसी संख्या से भाग दोगे, क्लियर। ये समांतर श्रेणी नहीं है, ये समांतर श्रेणी नहीं है। ये 1 का स्क्वायर 1 होता है, 2 का स्क्वायर 4 होता है, 3 का स्क्वायर 9 होता है, समान अंतर वाली श्रेणी नहीं है। देख लो आप, 3 का अंतर है, यहाँ 4 का अंतर है, 5 का अंतर है, सॉरी, समझ आ रही बात है, समान अंतर वाली श्रेणी नहीं है स्क्वायर सीरीज, क्लियर। और ना ही क्यूबिक सीरीज समान अंतर वाली श्रेणी होती है, तो एपी सीरीज के रास्ते जाना ही नहीं यहाँ पर, है ना। चलिए अब देखिए क्या है फॉर्मूला। अभी हमने फॉर्मूला देखा 1 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर प्लस एन का स्क्वायर, है ना, अपॉन में एन। यदि एन तक का एवरेज निकालना होता तो एन तो यहां भी एन, जैसे 41 तो 41 तो एन तो यहां भी एन आ जाता। अच्छा, इसको जोड़ने का फॉर्मूला क्या होता है, अभी लिखा था मैंने, क्या फॉर्मूला होता है, one by six N, N plus one, two N plus one, ये फॉर्मूला होता है। और नीचे में बताइए एन वैसा का वैसा आएगा, एन से एन कैंसिल, तो सीधे औसत निकालने का formula one by six N plus one two N plus one हुआ कि नहीं हुआ, बोलो जरा। तो सीधे औसत का सूत्र, सिर्फ योग का नहीं, योग में एन से भाग देके हमने सीधे औसत का सूत्र बना लिया ये, तो एवरेज का फॉर्मूला ये बन जाएगा क्या, one by six N plus one two N plus one, समझ आ रही बात? या फिर पूरा ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। वन बाई सिक्स पूरा लिख लो, ये पूरा रिलेशन लिखो, मत रटो इसको, कोई दिक्कत नहीं है, सारी चीजें आपके सामने ओपन करके रख देता हूं मैं। One by six N N plus one, तो एन कितना है इकतालीस, फिर एन प्लस वन यानी कि इकतालीस प्लस वन, इकतालीस प्लस वन है ना, फिर उसके बाद टू एन प्लस वन यानी कि टू इंटू इकतालीस प्लस वन। बोलो समझे कि नहीं समझे, क्लियर इतनी बात है ना। टू इंटू इकतालीस प्लस वन, नीचे में क्या आ जाएगा, नीचे में आ जाएगा इकतालीस। बोलो क्लियर है इतनी बात है ना, ठीक है ना। अब देखिए यहां पर क्या है कहानी, कुछ नहीं, इकतालीस इकतालीस कट गया और क्या, ये बयालीस छह सते बयालीस, सात से कट जाएगा, तो सात इंटू बयालीस दूनी इकतालीस दूनी बयासी तिरासी, सात इंटू तिरासी, ये आंसर आ जाएगा आपका। सेवन थ्री ज़ीरो ट्वेंटी वन, टू छप्पन अट्ठावन पाँच सौ इक्यासी आंसर आ जाएगा इसका। बोलो समझे कि नहीं समझे बात को, कर लोगे ना ये चीजें, क्लियर इतनी बात, पाँच सौ इक्यासी आंसर आ जाए। चलो सवाल नंबर उन्नीस पर आ जाता हूं अब मैं। उन्नीस में शायद क्यूबिक सीरीज है, यस घन है, है ना। सवाल नंबर उन्नीस में क्यूबिक सीरीज है, चलिए देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 19, देखो जरा सवाल नंबर 19 की बात करते हैं ना। सवाल नंबर 19, ठीक है, क्यूब ऑफ नेचुरल नंबर, 1 का क्यूब, 2 का क्यूब प्लस डैश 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 कहां तक, 24 का क्यूब है ना, क्लियर। बटे में क्या लिखोगे, 24, ये है भैया। तब आप जानते हैं इसका फॉर्मूला क्या है, क्यूबिक सीरीज का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, जैसे एन क्यूब तक, तो n n plus one by two का होल स्क्वायर होता कि नहीं होता। तो चलो कर लेते हैं कि भैया एन क्या है, 24, तो 24 24 प्लस एक बाई दो का होल स्क्वायर और बटे में एन यानी कि 24 है ना। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। चलो इसको यदि हम अब सॉल्व करें तो देखिए आप लोग, है ना, क्या कहानी है, 2 से 24 कट जाएगा यहीं पे 12 बार, तो अंदर तो आ जाएगा 12 इंटू पच्चीस का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय 24, है ना, ऐसा आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लो और क्या, बारह बारह पच्चीस पच्चीस दो बार, बारह इंटू बारह इंटू पच्चीस इंटू पच्चीस बाई चौबीस, तो बारह दूनी चौबीस, दो से बारह छः बार, छः सौ पच्चीस इंटू छः, तो ये कितना आएगा, छः सौ पच्चीस इंटू छः, तो कुछ छत्तीस सौ चार हज़ार के आसपास आएगा। ये कितना आएगा, सैंतीस पचास, छः सौ पच्चीस इंटू छः ना, पच्चीस छंग डेढ़ सौ एक, एक सैंतीस पचास, साढ़े सैंतीस सौ रुपये आएगा ये, तीन हज़ार सात सौ पचास है ना, ये आ जाएगा। क्लियर है, ठीक है। अगले सवाल पे आता हूँ, सवाल नंबर 20। सवाल नंबर 20 थोड़ा अच्छा है, चलो देखो जरा इधर पे है ना, मिटा दो इसको, ठीक है। सवाल नंबर 20, सवाल नंबर 20 में विषम संख्या है भैया, विषम के वर्ग, कॉन्सेक्यूटिव एड नहीं है, वो ऑड नंबर है ना, 1 से 37 तक के विषम संख्या के वर्गों का योग, विषम संख्या के वर्गों का योग है ना, इसका औसत निकालना है। इस सीरीज का एवरेज हमें चाहिए, मतलब 1 से 37 तक विषम के वर्गों का औसत चाहिए। अच्छा कितनी संख्याएं हैं ये, जितनी संख्याएं होंगी उससे भाग देंगे। औसत कैसे निकालते, जितनी संख्या को जोड़ोगे उतनी ही संख्या से भाग दोगे। 19 लोग हैं ये, 19, तो बटा उन्नीस करके इसका औसत आएगा। कैसे आएगा इसका औसत? बटा उन्नीस करके, क्योंकि कितने लोग हैं कहानी में? उन्नीस, पहला दूसरा तीसरा ऐसे करके गिनोगे ना तो उन्नीसवें नंबर पे आएगा सैंतीस। या फिर सोचो ना यार, एक से अड़तीस तक की विषम संख्या है ना ये, तो एक से अड़तीस में विषम भी उन्नीस है और सम भी उन्नीस है, तो एक से अड़तीस तक की मतलब अड़तीस तक की गिनतियों में विषम भी उन्नीस है सम भी उन्नीस है। समझ आई बात? तो एक से अड़तीस तक की विषम संख्या उन्नीस आएगी कि नहीं आएगी? तो कुछ नहीं करना है, हमें इसको जोड़ के इसमें उन्नीस से भाग देना है। अब ये देखो यहाँ एक नया फॉर्मूला है औसत निकालने का। यहाँ फॉर्मूला होता है N N plus two by three. तो कुछ नहीं करना है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है लेकिन इसका फॉर्मूला बहुत शॉर्ट है। एन का वैल्यू क्या है? सैंतीस, तो रखो सैंतीस, यहीं रख दो ना सैंतीस सीधे, यहाँ सैंतीस रखोगे यहाँ सैंतीस रखोगे तो सैंतीस इंटू सैंतीस और दो उनतालीस बटा तीन आएगा ये। तो तीन से उनतालीस कितनी बार? तेरह बार। तो सैंतीस इंटू तेरह कितना आएगा? चार सौ इक्यासी। बोलो समझे क्या नहीं समझे बात को? क्लियर इतनी बात? सैंतीस इंटू तेरह चार सौ इक्यासी आएगा कि नहीं आएगा? बोलो क्लियर है क्या इतनी बात है ना? अब अब कहानी यह है कि सर यह फॉर्मूला कैसे बना कुछ समझ में नहीं आया। इस सवाल को मैं क्लास के एंड में लूंगा, है ना, ये फॉर्मूला समझाऊंगा आपको पूरा बेसिक तरीके से लेके आऊंगा इसका आंसर, ये क्लास के एंड में लूंगा। पहले हम आगे क्वेश्चन कर लेते जो इजी, सवाल नंबर इक्कीस पर आ रहा हूं मैं, है ना। ये विषम संख्याओं के वर्गों का औसत निकालने का सूत्र है, अभी बताता हूं, है ना। चलो सवाल नंबर इक्कीस पर आ जाते हैं हम, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर। क्या है सवाल नंबर इक्कीस देख लेते हैं एक बार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है ना, इक्कीस नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। तो क्या है भैया इक्कीस नंबर का क्वेश्चन देखे तो जरा एक बार, ठीक है, सॉरी, हाँ। तो इक्कीस नंबर का सवाल ऐसा है कि तीन के प्रथम बीस गुणजों का औसत निकालो। तीन के प्रथम बीस गुणज, तीन के प्रथम बीस गुणज यानी कि तीन का पहाड़ा, तीन के प्रथम बीस गुणज, तो तीन के प्रथम बीस गुणज बताओ, तीन का पहाड़ा तीस तक तो दस गुणज हो गए। अरे तीन के मल्टीपल, तीन के स्टार्टिंग के ट्वेंटी मल्टीपल्स थ्री के, समझ आ रही बात? तो तीन धाम तीस, तीन का पहाड़ा, अरे तीन का पहाड़ा तीन के मल्टीपल ही तो देता है, तीन के गुणज तीन का पहाड़ा ही देता है, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन धाम तीस, तो तीस तक दस लोग हो गए। तो बताइए बीस गुणज साठ तक जाएगा कि नहीं जाएगा? तीस के बाद तैंतीस, तो बीस गुणज जो है वो बीस गुणज बताइए आप साठ तक जाएगा कि नहीं जाएगा? बोलो जरा बताइए, वो बीस गुणज आपका साठ तक जाएगा कि नहीं जाएगा? क्लियर है क्या इतनी सी बात है ना? तो कितने लोग हैं? बीस लोग हैं, बटा बीस कर लोगे आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? आंसर बताओ, बोलो आएगा कि नहीं आएगा, या फिर छोड़ो ना यार इसको हटाओ आप तो, ठीक है। बताओ तीन के बीस गुना साठ तक जाएंगे कि नहीं जाएंगे? क्लियर। अच्छा है समांतर श्रेणी है, समांतर श्रेणी में भाग देने की जरूरत नहीं होती, पहला और आखिरी जोड़ के आधा, तो पहला और आखिरी जोड़ो, तीन प्लस साठ तिरसठ बटा दो साढ़े इकतीस आएगा आंसर, तिरसठ बटा दो आंसर आएगा इसका साढ़े इकतीस।
यानी कि थर्टी वन पॉइंट फाइव। बोलो समझे कि नहीं समझे बात को? क्लियर इतनी सी बात है ना, साढ़े इकतीस आएगा इसका आंसर। समझ आई बात? एपी सीरीज है ना, तो पहला आखिरी जोड़ के बटा दो, खत्म। सवाल नंबर बाईस पर आते हैं। क्या है बाईस नंबर का सवाल? ठीक है, प्रथम छह विषम संख्या का औसत ज्ञात करो जिसमें प्रत्येक सात से विभाजित हो, है ना, सात से विभाजित, सेवन के मल्टीपल, सेवन का टेबल पढ़ना पड़ेगा, सात के मल्टीपल चाहिए भैया, तो सात का पहाड़ा बोलो, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात ते इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सेवन टेन जा सेवेंटी, सेवन इलेवन जा सेवेंटी सेवन। प्रथम छह विषम, विषम चाहिए, विषम ये आएगा, ये आएगा प्रथम छह विषम, सम नहीं चाहिए, है ना, इवन नहीं चाहिए, ऑड चाहिए, ये आएगा, ये आएगा और ये आएगा। प्रथम छह ना हो गए क्या छह, सात इक्कीस पैंतीस उनचास तिरसठ और सतहत्तर हो गए ना छह लोग, एक दो तीन चार पांच और छह हो गए क्या छह लोग? बताइए, बोलो समझे कि नहीं समझे बात को? हो गए ना छह लोग, सात इक्कीस पैंतीस उनचास तिरसठ। अब देखो ये भी समान अंतर वाली श्रेणी, चौदह चौदह का अंतर है इन छह लोगों में, आप देख लो लगातार चौदह का अंतर है इन छह लोगों में। सात से इक्कीस चौदह, इक्कीस से पैंतीस चौदह, पैंतीस से उनचास चौदह, उनचास से तिरसठ चौदह, तिरसठ सतहत्तर चौदह, है कि नहीं चौदह का अंतर लगातार? समझ आई बात, क्लियर? तो ये समान अंतर वाली श्रेणी है कि नहीं है? चलिए पहला और आखिरी जोड़ के आधा कर ले तो सात प्लस सतहत्तर बटा दो समांतर श्रेणी, तो चौरासी आएगा, है ना, चौरासी बटा दो, बताइए बयालीस आएगा कि नहीं आएगा आंसर इसका? क्लियर इतनी बात है ना। चलो सवाल नंबर तेईस पर आ जाता हूं, देख लेते तेईस नंबर का सवाल क्या कह रहा है, है ना। आ जाते हैं तेईस पर, सात के मल्टीपल बट ऑड विषम, तो सेवन की टेबल में से छाटना पड़ेगा, है ना। चलिए सवाल नंबर तेईस पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या बोल रहा है? शून्य दो तथा चार, इन तीन अंकों का प्रयोग करके तीन अंकों का सबसे बड़ा और सबसे छोटे का औसत। तो इन तीन अंकों का प्रयोग करके तीन अंकों का सबसे छोटा दो सौ चार बनेगा और तीन अंकों का सबसे बड़ा चार सौ बीस बनेगा। इन तीन अंकों से तीन अंकों का सबसे छोटा और तीन अंकों का सबसे बड़ा, तो तीन अंकों का सबसे बड़ा चार सौ बीस बनेगा क्या, और सबसे छोटा दो सौ चार। आप सोचोगे सर जीरो टू फोर और भी छोटा हो जाएगा, लेकिन जीरो टू फोर जो है वो दो अंकों की संख्या हो गई, तीन अंक चाहिए, दो सौ चार बनाना पड़ेगा। सब छोटा दो सौ चार, सबसे बड़ा चार सौ बीस, दोनों को जोड़ के आधा कर दो। अरे भैया दो संख्या है ना, तो तीन अंकों से बन, इनसे बनने वाला तीन अंकों का सबसे छोटा सबसे बड़ा का औसत, तो सबसे छोटा एक संख्या, सबसे बड़ा दूसरा संख्या, दो संख्याओं का औसत, दोनों को जोड़ के बटा दो। इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा छह सौ चौबीस बटा दो, तो तीन सौ बारह आंसर आ जाएगा। क्लियर? चौबीस नंबर के सवाल पर आता हूं, क्या है सवाल नंबर चौबीस, देख लेते हैं एक बार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर आ जाते हैं ना, देख लेते हैं सवाल नंबर चौबीस को, क्या है कहानी चौबीस की, ठीक है।
चलो भाई क्वेश्चन नंबर 24 रिपीट करके देख लेना, छोटे छोटे क्वेश्चन इसलिए थोड़ा स्पीड से ले रहा हूं, है ना। सैंतीस संख्याओं का औसत तीन सौ तेईस, यदि हर एक संख्या को उन्नीस से भाग दे दे तो नया औसत क्या होगा। देखो भैया सैंतीस लोग हैं, कितने लोग हैं कहानी में? सैंतीस। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ऐसे करके सैंतीस लोग हैं। और इन सैंतीस लोगों का औसत भार मान लो, इन सैंतीस इंसानों का औसत भार है वो कितने इंसान हैं? सैंतीस। पहला इंसान, दूसरा इंसान, तीसरा इंसान, ऐसे करके सैंतीस इंसान, टोटल सैंतीस इंसान है। इन सैंतीस इंसानों का औसत भार तीन सौ तेईस किलो, यानी कि ये भी औसत यानी कि प्रति व्यक्ति के हिसाब से, औसत यानी कि प्रति व्यक्ति के हिसाब से, ये तीन सौ तेईस, ये भी तीन सौ तेईस, ये भी तीन सौ तेईस, ये भी तीन सौ तेईस। हाँ, अब वो क्या बोल रहा है आगे, यदि प्रत्येक संख्या में उन्नीस से भाग दे दे तो नया औसत क्या होगा। प्रत्येक में उन्नीस से भाग देना है। अरे प्रत्येक में मतलब औसत में, औसत मतलब प्रत्येक एक, तो प्रत्येक का मतलब भी तो औसत हो सकता है। तो औसत मतलब प्रत्येक, औसत तीन सौ तेईस यानी कि प्रत्येक तीन सौ तेईस के हिसाब से। यदि औसत का मतलब प्रत्येक होता है तो प्रत्येक संख्या में उन्नीस से भाग देने का मतलब प्रत्येक मतलब औसत में उन्नीस से भाग देना, औसत मतलब प्रत्येक में उन्नीस से भाग देना, हर एक में उन्नीस से भाग दो। तो जब हर एक में उन्नीस से भाग दोगे तो नया औसत उन्नीस से भाग दे के आ जाएगा। तीन सौ तेईस में उन्नीस से भाग दो आप, उन्नीस से कम उन्नीस, इसके बाद एक सौ तैंतीस सते सत्रह, देखो पर हेड सत्रह सत्रह, तो नया औसत सत्रह आएगा कि नहीं आएगा बताओ जरा। अरे बेवकूफ बनाया सवाल ने हमें। सभी का औसत तीन सौ तेईस दे दिया उसने, सैंतीस लोगों का औसत भार तीन सौ तेईस किलो, हर एक इंसान तीन सौ तेईस किलो का, ऐसा उसने बोला, हर एक इंसान तीन सौ तेईस किलो का। अब हर एक इंसान में यदि उन्नीस से भाग दे दें तो नया औसत सत्रह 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 आ जाएगा, सीधे खत्म कहानी। तो कुछ नहीं, वो औसत में ही खिला रहा है हमें। एक्चुअली उसने बोला कि सबका औसत तीन सौ तेईस है, यदि औसत में उन्नीस से भाग दे दो तो नया औसत सत्रह। इतना सवाल था कि भैया इन सभी विद्यार्थियों का कक्षा में औसत इनका तीन सौ तेईस है, यदि इन सभी के भार में आप सत्रह उन्नीस से भाग लगा दो तो सभी के भार में यानी कि प्रत्येक में उन्नीस से भाग लगा दो, यानी कि औसत में, औसत में उन्नीस से भाग लगा, लगा दो तो नया औसत बताइए सत्रह आएगा कि नहीं आएगा। समझ में आई कि नहीं आई बात क्लियर? इतनी सी बात है, इसमें कुछ नहीं है। औसत मतलब प्रत्येक या प्रत्येक मतलब औसत। औसत तीन सौ तेईस है और प्रत्येक में आपको उन्नीस से भाग देना है, तो प्रत्येक यानी कि औसत में उन्नीस से भाग देना है, तो तीन सौ तेईस औसत में उन्नीस से भाग दोगे तो नया औसत सत्रह आ जाएगा, खत्म कहानी। इतना सवाल है, है ना। चलो अब आते हैं हम सवाल नंबर पच्चीस पर, चलते देखते हैं क्या है पच्चीस नंबर का सवाल, देख लेते हैं एक बार, है ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, देखिए जरा क्या है पच्चीस नंबर के सवाल की कहानी।
चलो क्वेश्चन नंबर 25 है ना, चार संख्याओं में से प्रथम तीन संख्याओं का औसत चौथी संख्या का तीन गुना है। चार संख्याएं भैया, चार, चार संख्याओं में से प्रथम तीन का औसत चौथी संख्या का तीन गुना है, है ना। तो चौथी संख्या यदि एक है तो इसका तीन गुना इन तीनों का औसत है। क्या बोला, ध्यान देना, शब्दों पे ध्यान दो। चार संख्याओं में से प्रथम तीन संख्याओं का औसत, प्रथम तीन संख्याओं का औसत चौथी संख्या का तीन गुना है। तो यदि चौथी संख्या का तीन गुना प्रथम तीन संख्याओं का औसत है तो चौथी संख्या यदि एक यूनिट है तो इसका तीन गुना यानी कि इन तीनों का औसत तीन है कि नहीं है। और औसत मतलब पर हेड तीन, ये भी तीन, ये भी तीन, ये भी तीन, तो कहने का मतलब ये तीनों संख्या मिला के आपस में नौ यूनिट है कि नहीं है। समझ आ रही बात? यानी कि तीनों संख्या मिला के नौ हो गई। क्या बोला कि चार संख्या में से प्रथम तीन का औसत चौथे का तीन गुना, चौथा संख्या एक है तो प्रथम तीन संख्याओं का औसत तीन है, औसत तीन यानी कि हर एक तीन, तीन तीन तीन, तो तीनों संख्या मिला के नौ यूनिट, तीनों संख्या मिला के नौ यूनिट और चौथी संख्या एक यूनिट, तो चारों संख्याओं का योग बताओ दस यूनिट, चारों संख्याएं मिला के योग, तो चारों संख्याओं का योग दस यूनिट है कि नहीं है? क्लियर। अब सुनो आगे क्या बोल रहा है वो, चारों संख्याओं का औसत पांच है। अब ओरिजिनल वास्तविक दुनिया, यदि चारों संख्याओं का औसत पांच है तो चारों संख्याओं का औसत पांच यानी कि इसके भी पास पांच रुपए, इसके पास पांच रुपए, इसके पास पांच रुपए, इसके पास पांच रुपए, तो पांच चौक बताइए चारों संख्याओं का योग असली में बीस है कि नहीं है? अरे सवाल ने बोला ना चारों संख्याओं का औसत पांच यानी कि चार लोगों का औसत पांच है, यानी कि औसत मतलब हर एक के पास पांच पांच रुपए, तो पांच चौक बीस रुपए है कि नहीं बताओ जरा। क्लियर। तो ये जो चारों संख्याओं का योग हमारी भाषा में चारों संख्या मिला के दस यूनिट है, असली भाषा में वो चारों संख्या मिला के बीस है, तो नकली से असली भाषा का रिलेशन देखो दुगने का है कि नहीं है। तो चौथी संख्या यूनिट से ओरिजिनल दुनिया का रिलेशन दुगना, तो एक यूनिट बराबर एक इंटू दो, तो बताइए चौथी संख्या का वैल्यू दो आएगा कि नहीं आएगा? तो चौथी संख्या क्या हो जाएगी दो। आराम से रिपीट करके देखो, घबराना नहीं है ना। चौथी संख्या क्या हो जाएगी आपकी दो। बोलो क्लियर है कि नहीं इतनी बात आपको है ना? तो चौथी संख्या आपकी क्या हो गई यहां पर दो है ना। चलिए और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चौथी संख्या क्या हो गई आपकी दो, ठीक है। अब सवाल नंबर 26 पर आ जाते हैं, है ना, सॉरी सवाल नंबर 25 पर आ जाते हैं, ठीक है ना। अरे 24 था ना यार, सॉरी ये सवाल नंबर 24 था ना, ये एक एक आगे क्यों बोल रहा हूं यार मैं, ये 24 था, अब आएगा 25 है ना। चलो 25 नंबर का सवाल भी थोड़ा सा वैसा ही है, ठीक है। 25 छोड़ देते हैं, 26 करते हैं ना, 25 छोड़ देते हैं, 26 करते हैं, ठीक है।
हाँ देखिए आप लोग, है ना, सवाल नंबर 26 करवा रहा हूं मैं सीधे, 25 छोड़ दो अभी, 25 थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा दिमाग लड़ेगा उसमें, बाद में बताऊंगा, पहले 26 आ जाते हैं। तीन संख्याओं में से पहली व दूसरी का औसत दूसरी व तीसरी के औसत से 15 ज्यादा है, ठीक है। तीन संख्याओं में से, तीन संख्याएं हैं, तीन संख्याओं में से पहली व दूसरी का औसत दूसरी और तीसरी के औसत से 15 ज्यादा है। यदि ये x है तो ये कितना है, x प्लस पंद्रह है ना, ध्यान देना, यदि ये x है तो ये कितना, x प्लस पंद्रह, ऐसा वो कहना चाह रहा है। क्लियर, ठीक है। अब देखो क्या है कहानी। अब सीधी सी बात है, यदि औसत थर्टी आंसर आएगा <laughs> कुछ नहीं, इस सवाल में बहुत ईजी है। देखो ऐसा है, है ना, पहली और दूसरी, यदि इन दोनों संख्याओं का औसत x प्लस पंद्रह है तो योग दो बार x प्लस पंद्रह आएगा कि नहीं आएगा। यदि इन दोनों का औसत x प्लस पंद्रह तो x प्लस पंद्रह x प्लस पंद्रह दोनों का योग दो बार x प्लस पंद्रह आएगा कि नहीं आएगा। वैसे सेकंड और थर्ड की बात करें तो सेकंड और थर्ड का औसत x है, तो सेकंड और थर्ड का औसत x यानी कि ये भी x ये भी x, तो बताइए दोनों का योग टू एक्स आएगा कि नहीं आएगा। अब कुछ ना करो, इसमें से इसको घटा दो, तो अब इसमें से इसको घटाओगे ना आप तो सेकंड से सेकंड तो कट जाएगा, फर्स्ट माइनस थर्ड, यहाँ फर्स्ट बचा, यहाँ माइनस का थर्ड बचा, फर्स्ट माइनस थर्ड बराबर ये टू एक्स प्लस थर्टी हो जाएगा और ये टू एक्स हो जाएगा। जब इसमें इसको माइनस करोगे टू एक्स टू एक्स कट जाएगा, तीस आ जाएगा। तो पहले और तीसरे का आंसर तीस है। ये ओरली हो जाता, और भी तरीके इसके, अभी मैं टाइप फर्स्ट सेकंड आपको पढ़ाऊंगा ना तब बताऊंगा इसके शॉर्टकट, है ना। तो अब देखो कौन सा सवाल बच गया, एक तो पच्चीस वाला बच गया और एक और इसका किसका बेसिक बताना था मेरे को, अट्ठारह है ना, सॉरी अट्ठारह। तो एक तो अट्ठारह बचा और एक पच्चीस बचा है ना, तो अट्ठारह और पच्चीस में ना कल की क्लास में आपको करवा दूंगा, ठीक है। और उसके बाद फिर हम आगे बढ़ जाएंगे। समझ आ रही है बात, क्लियर, ठीक है ना। आज संडे स्पेशल में इतना ही चला लो आप लोग, ठीक है। बाकी मैं क्लासेस की स्पीड आपकी बढ़ा दूंगा, है ना। क्लासेस की स्पीड जो एवरेज की क्लास है ना, बहुत स्पीड से मैं कंप्लीट करवा दूंगा इसको, है ना, चिंता ना करें आप, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम कल की क्लास में, है ना। Okay, thank you, bye.